सर्दियों की जान, पंजाब की शान, sarson ka saag ऐसा बनाएँगे जो आप उंगलियाँ चाटने पे मजबूर हो जाओगे और एकदम आपको गाँव की याद आ जाएगी। नमस्कार, मेरा नाम सीता कुमावत और आपके अपने चैनल Sitas Cooking में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम sarson ka saag बनाएँगे जो बहुत टेस्टी रेसिपी है और बहुत अच्छी लगती है और इसमें विटामिन, आयरन, कैल्शियम बहुत रहता है, तो इसकी सब्ज़ी बहुत अच्छी रहती है शरीर के लिए, सर्दियों में खाना चाहिए। ये देखो दो तरह की सरसों है मेरे पास में, एक ये वाली सरसों है, ये पीली वाली सरसों रहती है, ये हल्की सी कड़वी रहती है और ये मीठी सरसों बोलती है इसको, ये देसी सरसों रहती है, इसकी सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। तो आज हम देसी वाली सरसों की सब्ज़ी बनाएँगे, बहुत अच्छी बनती है। और ये देखो इसके डंठल बिल्कुल पके हुए नहीं है, एकदम कच्चे हैं। इसकी सब्ज़ी बनाएँगे आज हम। ये देखो दो तीन जगह से मैं तोड़ के बता रही हूँ आपको, पूरी तरह से कच्चे है ये, इसमें बहुत विटामिन रहता है। इसकी सब्ज़ी बनाएँगे हम, उसको साइड में रख देंगे और इसको देखो छिल के सब्ज़ी बनाएँगे। हल्का सा छिलका रहता है तो वो सब्ज़ी में अच्छा नहीं लगता है। ये देखो इस तरीके से नाखून से छील लेना है। पता है हम लोग गांव में पहले रहते थे तो खेती में जाते थे, ऐसी सरसों दिख जाती थी तो उसकी डंठल तोड़ के हाथ से छील लेते थे और ऐसे कच्ची खा जाते थे, बहुत अच्छी लगती थी। ये देखो इसी तरीके से पूरे छिलका निकाल देना है। ये डंठल बहुत अच्छे लगते हैं, कच्चे भी खाएँगे ना तो बहुत अच्छा लगता है। इस तरीके से मैं पूरी डंठल को छिल के तैयार कर लूँगी। ये मिलते नहीं है, शहर में कम ही मिलते हैं, खाली पत्ते वाली सब्ज़ी मिलती है सरसों की। लेकिन एक गांव से एक भैया आए थे तो उसने दिया था, मैं सोची मैं रेसिपी में भी बना के डालूँगी, आपको पसंद आएगा। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर करना, चैनल पे नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। और ये थोड़े मूली के पत्ते लिए मैंने, ये भी सब्जी में डालूँगी मैं। और ये पालक और बथुआ ये भी सब्जी में डालेंगे, बहुत अच्छी सब्जी बनती है। और एक चीज़ और डालेंगे इसमें जो है कि मेथी, मे सरसों, मेथी, मूली के पत्ते, पालक, बथुआ। और अभी एक चीज़ सिगरेट और आ रही है, ये देखो ये है, ये क्या चीज़ है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। ये जो लास्ट में लिया है मैंने, ये कौन सी चीज़ है कमेंट करके ज़रूर बताना अगर आपको पता है तो। ये भी मैं डालूँगी इसमें। इसकी कढ़ी भी बनाई जाती है, दाल पालक बनाते तो उसमें भी डालते हैं तो बहुत अच्छी बनती है। इसका नाम है पार्लर, मारवाड़ी भाषा में इसको पार्लर बोलते हैं। बाकी ये है गाजर के पत्ते।
आपको पता है और आपने देखा है तो ज़रूर बताना मुझे कि इसको आपकी भाषा में क्या बोलते हैं। मेथी और सरसों, पालक के पत्ते, बथुआ, मूली के पत्ते, ये सारी सब्जियों को मिक्स करके सब्ज़ी बनाएँगे आज हम। बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। आप भी अगर आपके पास में भी इतनी सारी सब्ज़ियाँ हो तो एक बार बनाना, बहुत अच्छी सब्ज़ी बन के तैयार होती है। अभी पालक को भी काट लेंगे बारीक बारीक। अभी सरसों को भी काट लेंगे। पूरे डंठल की सब्ज़ी बनाएँगे आज हम। और आपको हाथ से नहीं कटता हो तो चॉपिंग बोर्ड पे ऐसे रखना और बारीक बारीक काट लेना। जितनी बारीक आप सब्ज़ी को काटोगे उतनी अच्छी सब्ज़ी बन के तैयार होगी। सारी सब्ज़ियाँ काट के तैयार कर लिए मैंने। अभी अच्छे से दो तीन बार धो लेंगे क्योंकि पत्ते वाली सब्ज़ी में मिट्टी बहुत रहती है। दो से तीन बार धोएँगे इसको। ये देखो पूरी सब्ज़ी को मैंने दो से तीन बार धो लिया है। अभी ये कुकर लेंगे और सारी सब्ज़ी को उसमें डाल देंगे। बहुत अच्छी सब्ज़ी बनती है। आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करना। सारी सब्ज़ी को मैंने डाल दिया है। अभी चार से पाँच मैंने हरी मिर्च को टुकड़े में करके वो डाल दिया है। और थोड़ा अक्खा लहसुन और कद्दूकस की अदरक और स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे। नमक कम ही डालना है यहाँ पे, क्योंकि हरी सब्ज़ी में नमक अक्सर रहता है पत्ते में। और अभी ढक्कन लगा देंगे और दो सीटी आने देंगे। ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, दो सीटी आएगी, उसमें हमारी सब्ज़ी पक जाएगी। दो सीटी आ गई है अभी, गैस को बंद कर देंगे। और ये देखो हमारी सब्ज़ी एकदम पूरी पक गई है। कुकर भरा हुआ था कच्ची सब्ज़ी से और अभी सब्ज़ी पकी है तो थोड़ी सी हो गई है, अभी इस गैस के नीचे उतार लेंगे इसको। और ये देखो, आपको मैं हाथ से बता रही हूँ, लहसुन को निकाल के कितने अच्छे से हमारा लहसुन पक गया है। ये देखिए, अक्खा ही डाला है, कद्दूकस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें उबल जाएगा। और अभी एक लोटा लेंगे और लोटे से जुगाड़ लगा के हम सब्ज़ी पीस के तैयार करेंगे। ये देखो, लोटा लेके इस तरीके से सब्ज़ी में मिक्स करेंगे तो हमारी सब्ज़ी एकदम मिक्स होके तैयार हो जाएगी। आपके पास में अगर मथनी हो तो उससे भी कर सकते हो, लेकिन आज मेरी मथनी टूट गई है तो हमारे पास कोई चीज़ नहीं हो तो हम जुगाड़ कैसे लगाए वो मैं आपको बता रही हूँ। ये देखो, दस सेकंड मैंने सब्ज़ी को इसे मिक्स किया लोटे से और सब्ज़ी हमारी मिक्स होने लगी है। पाँच मिनट और मिक्स करेंगे तो हमारी सब्ज़ी एकदम मिक्स हो जाएगी। ये देखिए, इस तरीके से सब्ज़ी मिक्स हो गई है। आप भी इसी तरीके से जुगाड़ लगाना कभी कोई चीज़ नहीं हो तो। ये देखो कितनी अच्छे से बारीक पिस गई है हमारी सब्ज़ी।
कोई कहेगा कि हमने ये लोटे से मिक्स की है सब्ज़ी को। अभी सब्ज़ी मिक्स हो गई है। अभी यहाँ पे लेंगे दो चम्मच बेसन। आपके पास में मक्के का आटा हो तो वो भी ले सकते हो। मक्के का भी नहीं हो, बेसन भी नहीं हो तो आपके पास में बाजरे का या गेहूँ का आटा हो वो भी ले सकते हो। दो चम्मच यहाँ पे लेके थोड़ा पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करके अभी सब्ज़ी में डाल देंगे। पूरा सब्ज़ी में डाल देंगे और अच्छे से दो तीन मिनट पकाएँगे इसको। दो तीन मिनट में हमारी सब्ज़ी अच्छी बन के तैयार हो जाएगी। अभी एक कढ़ाई लेंगे और उसमें एक बड़ी चम्मच घी की डालेंगे। घी का तड़का लगाएँगे सब्ज़ी में तो बहुत अच्छी सब्ज़ी बनती है। और घी गर्म होने के बाद में जीरा डालेंगे, एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और थोड़ी कद्दूकस की अदरक और दो तीन हरी मिर्च बारीक काट के और दो हरी मिर्च को स्लाइसेस में काट लिया है और ददरा कुटा हुआ लहसुन ले लिया है, वो भी डाल देंगे और अच्छा सा गोल्डन होने तक इसको भुनेंगे। दो तीन मिनट तक भुनेंगे और एक लाल मिर्ची का दो टुकड़े में करके वो भी डाल देंगे, इससे सब टेस्ट आएगा इसमें। और अभी एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। टमाटर ऑप्शनल है, बाकी सब्ज़ी में डलता नहीं है, लेकिन मैं, मुझे पसंद है तो मैं डाल रही हूँ। और हल्का सा नमक डालेंगे क्योंकि सब्ज़ी में पहले से नमक डाला हुआ है और हरी सब्ज़ी में वैसे भी नमक रहता है। हल्का सा चुटकी भर नमक डालेंगे ताकि मसाले में हमारा फीकापन नहीं रहे। और अभी मसाला भुन के तैयार हो गया है। सब्ज़ी जो हरी सब्ज़ी हमने पीस के लिए है वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और वही कुकर में थोड़ा सा हल्का सा पानी डालेंगे ताकि हमारी सब्ज़ी वेस्ट नहीं जाए। जो भी कुकर में सब्ज़ी चिपकी हुई है वो भी हमारी साथ में आ जाए। और अभी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और दो तीन मिनट पकाएँगे इसको। दो तीन मिनट बाद में थोड़ा हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और अच्छी खुशबू रहती है। सब्ज़ी बन के हमारी तैयार हो गई है। अभी इसको तड़का लगाएँगे। अभी एक तड़का पैन लेंगे और इसमें एक चम्मच घी की डाल देंगे। और अभी एक घी गर्म होने के बाद में जीरा डाल देंगे, थोड़ी राई डालेंगे और दो तीन स्लाइसेस में हरी मिर्च और अदरक, दो लाल मिर्ची ये डाल देंगे और अच्छे से भुन जाने के बाद में तड़का हमारा तैयार है। अभी सब्ज़ी के अंदर डाल देंगे। तड़का लग के तैयार हो गई है हमारी सब्ज़ी। ये देखो कितनी अच्छी सब्ज़ी बन के तैयार हुई है। अभी एक छोटा टुकड़ा बटर का डाल देंगे, जिससे इसमें और भी अच्छा टेस्ट आएगा। लो हमारी सर्दियों की जान और पंजाब की शान sarson ka saag बन के तैयार है। आप भी बनाइए, एंजॉय कीजिए। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करना। और चैनल पर नए आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, साथ में बेल आइकन भी दबाना ताकि मेरी नई रेसिपी आई उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ये लो हमारी सब्ज़ी बन के तैयार है sarson ka saag, बहुत अच्छी सब्ज़ी बनती है। और आज हम sarson ka saag को बाजरे की रोटी के साथ में इंजॉय करेंगे। आप किस किस आप किसके साथ में इंजॉय करना पसंद करते हैं कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं यहाँ पे बाजरे का आटा छान के ले ली हूँ, उसमें थोड़ा सा नमक डाल के मिक्स कर लेंगे। आटे को नमक डाल के मिक्स कर लिया मैंने। अभी थोड़ा पानी डालेंगे और आटा गूंद लेंगे। बाजरे का आटा एक साथ गूंदने से रोटी अच्छी नहीं बनती है। एक एक रोटी का आटा गूंद देंगे और रोटी बनाएँगे, बहुत अच्छी रोटी बन के तैयार होती है। थोड़ा सा पानी डालेंगे और थोड़ा आटा लेंगे और हथेली की मदद से आटा गूंद लेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के। ये देखो इस तरीके से आटा लगाना है, एक साथ आटा नहीं लगाना है बाजरे का और ज़्यादा कड़क आटा नहीं लगाना है, नरम ही लगाना है। और जैसे गेहूं की रोटी की लोई बनाते हैं उसी तरीके से लोई बना लेंगे। और एक्स्ट्रा आटा रहता है उसको तोड़ के साइड में रख देंगे। और इसी तरीके से दोनों हथेली की मदद से हल्का हल्का दबाएंगे और हल्का सा आटा सूखा लगाएंगे हथेली पे और लोई को लगा के हल्का हल्का दोनों उंगली की मदद से ऐसे बढ़ा लेंगे लोई को। और अभी दोनों हथेली की मदद से ये देखो यहाँ से उंगली से लगाएंगे और यहाँ से हथेली के गुद्दे से सहारा लगाएंगे, हल्का हल्का दबाएंगे तो रोटी अपने आप बढ़ जाएगी। आगे से उंगली का सहारा लगाना है, उंगली दोनों हाथों की उंगली के बीच में दबाना है। और ये देखो इस तरीके से आसानी से बाजरे की रोटी बन जाती है, बहुत आसानी से बन जाती है। एक बार बना लोगे तो आप ढेर सारी रोटियां बना लोगे। ये देखो इस तरीके से रोटी बना लेना है। मैं मिट्टी के तवे पे रोटी बना रही हूँ। मिट्टी का तवा मैंने गैस पे पहले ही गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था। अच्छा गर्म होने के बाद में रोटी डालेंगे और अच्छे से दो मिनट पकने के बाद में रोटी को पलट देंगे और अच्छे से तवे पे ही सेक लेंगे। दो तीन बार अलट पलट करके अच्छे से रोटी को सेक लेंगे।
और आप चाहो तो दूसरे गैस पे भी इसको सेक सकते हो। ये देखो कितना अच्छा कलर आया है रोटी का और अच्छे से फूल गई है हमारी रोटी। ये देखो कितना अच्छा कलर आया है रोटी का, बाजरे की रोटी हमारी बन के तैयार है। इसी तरीके से सारी रोटी बना लेना है। रोटी हमारी सिक गई है, अभी नीचे उतार लेंगे और रोटी को घी लगाएँगे। बाजरे की रोटी हो और घी नहीं लगाई, और वो भी राजस्थानी लोग घी बिना तो रोटी खाते ही नहीं है बाजरे की, घी लगा के ही रोटी इंजॉय करते हैं, बहुत अच्छी लगती है। एक बार आप घी लगा के रोटी बाजरे की खाना बहुत अच्छी लगती है, सारे स्वाद भूल जाओगे। ये दो रोटी मैंने बना ली है और अच्छे से घी लगा ली है। अभी सर्व करेंगे बाजरे की रोटी और sarson ka saag. और अभी थोड़ी खीरा काकड़ी रख देंगे सलाद में और गोल कटा हुआ प्याज और गुड़। गुड़ के बिना तो बाजरे की रोटी और सरसों का साग अधूरा है। अभी रखेंगे दही। ये लो हमारी sarson ka saag, बाजरे की रोटी, सलाद दही के साथ में। आप भी बनाइए, एंजॉय कीजिए। और आज का वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करिए और साथ में बेल आइकन भी दबाइए ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप मेरे वीडियो सबसे पहले देख सको और फैमिली फ्रेंड्स के साथ में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।